तो टॉपिक है आप सभी का धर्म निरपेक्षतावाद। धर्म निरपेक्षतावाद, ठीक है। आप देखते हैं ना, वाद लग जाता है, इसका मतलब एक तरीके से एक अवधारणा बन जाती है, समाज की एक अवधारणा, जैसे समाजवाद एक अवधारणा बन गई, वैसे धर्मनिरपेक्षतावाद ये क्या है, है ना। धर्मनिरपेक्ष होना, आप जैसे कहते हैं ना मैं सेकुलर हूँ, मैं सेकुलर हूँ, है ना, एक होता है ना सेकुलर का एक आप चोंगा पहन के घूमते हैं। तो एक बार हम इस पूरे पूरे ढांचे को समझेंगे और ये भी समझने का प्रयास करेंगे कि धर्मनिरपेक्षतावाद का जो भारतीय परिदृश्य है, जो भारतीय परिदृश्य है वो पश्चिमी परिदृश्य से कैसे अलग थलग है, पश्चिमी परिदृश्य से कैसे अलग है। पश्चात मॉडल अर्थात यूरोप, खासकर यूरोप, यूरोप, अमेरिका और जो भी आपके पश्चिमी देश हैं, तो भारतीय परिदृश्य और इसमें दोनों में कितना अंतर है सेकुलरिज्म से, तो इसको समझने का प्रयास करते हैं इसके परिभाषा से, ठीक है। एक बार जो है इसके शब्द से, इसी से हम इस पूरे शब्द को समझने का प्रयास करते हैं। तो सबसे पहले इसमें जो शब्द है आपका धर्मनिरपेक्षतावाद यानी कि सेकुलरिज्म, ये लैटिन शब्द है। लैटिन शब्द कौन सा है? सेकुलम। ये सेकुलम से बना है और सेकुलम को इसका शाब्दिक अर्थ क्या होता है? सेकुलम का शाब्दिक अर्थ है सेकुलम का इहलोक से संबंधित, इहलोक से संबंधित। आधुनिक काल में किससे जुड़ गया है? भौतिकवादी और मानवतावाद में जुड़ गया है, ठीक है। आधुनिक काल में ये विषय वस्तु आपकी, देखो दो चीजें, एक होता है इहलोक, एक होता है परलोक। इहलोक यानी कि वर्तमान में जो ये पूरी धरती है, धरती में जो धर्मों का एक ढांचा बना है, जीवन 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 जीने की पद्धति, यही तो धर्म है और क्या है। जीवन जीने की पद्धति को ही तो धर्म कहते हैं, या धर्म का कोई दूसरा रूप भी है। हम सभी का जीवन कल्चर अपने धर्म के अनुसार जुड़ा हुआ है। हमारा खान पान, हमारा रहन सहन, हमारी मान्यताएं, हमारे रीति रिवाज हिंदू धर्म की अलग हैं, इस्लाम धर्म की अलग हैं, ईसाई धर्म की अलग हैं, है ना। हमारी पद्धतियां, हमारी वैवाहिक पद्धतियां सब अलग हैं। यही तो है एक धार्मिक धर्म आपको क्या सिखाता है? जीवन जीने का तरीका, कैसे जन्म से लेकर मृत्यु तक आपका जीवन चलेगा, आप जलाए जाएंगे कि आप दफनाए जाएंगे या आपको पारसी समुदाय में फायर टेम्पल के ऊपर फेंक दिया जाएगा, है ना, यानी आपके शरीर को, आपके शव को चील कौवों को खाने के लिए छोड़ दिया जाएगा। तो आपके धर्म की मान्यताएं वही आपके जीवन को चलाती हैं, उसी तरीके से आपका जीवन चलना प्रारंभ होता है। तो आसान भाषा में ये जो पूरा का पूरा धर्मनिरपेक्षतावाद है, सेकुलम शब्द है, सेकुलम शब्द से ही ये पूरा का पूरा शब्द बना है। और वर्तमान काल में धर्मनिरपेक्षतावाद कैसे जुड़ गया है? एक भौतिकवादी और मानवतावादी विचार के तौर पर उभर के आया है। और वैज्ञानिकता के आधार पर इसको, वैज्ञानिकता, वैज्ञानिक मनोवृत्ति के आधार पर इसको इहलोक से जोड़ दिया गया है। इहलोक में इसकी महत्व की स्थापना कर दी। इहलोक का मतलब जहां पे आप लोग रह रहे हैं, निवास कर रहे हैं, ठीक है।
तो तात्पर्य क्या है, अब इसको एक एक करके समझना है। सबसे पहले चीज धर्मनिरपेक्षतावाद की भारतीय संकल्पना बनाम धर्मनिरपेक्षतावाद की पश्चिमी संकल्पना, क्वेश्चन ये है। लेकिन धर्मनिरपेक्षतावाद के बारे में थोड़ा सा आपको जानकारी होनी चाहिए, आपको बताना भी चाहिए। तो धर्मनिरपेक्षतावाद क्या है? लैटिन शब्द सेकुलम से बना है, है ना, जिसका शाब्दिक अर्थ है इहलोक से संबंधित, और ये मानवतावाद और भौतिकतावाद से जुड़ जाता है। अब बात करते हैं भारतीय संकल्पना बनाम पश्चिमी संकल्पना। बहुत आसान है, यदि आप देखें यहाँ पे जो सेकुलरिज्म है, अब चूंकि इसका जुड़ाव पूरी तरीके से धर्म से है, धर्म अर्थात जीवन पद्धति, एक जीवन जीने का नजरिया, जीवन जीने का तरीका, जीवन जीने का तरीका का तरीका। अब ये जीवन जीने का तरीका किस तरीके से आपके जीवन को जुड़ाव रखता है, क्योंकि अब आप इससे जुड़े हुए हैं। अब यहां पे कह रहा है धर्म निरपेक्षतावाद, निरपेक्ष रहना, धर्म के सापेक्ष ना होकर धर्म के निरपेक्ष रहना। यदि आप आप किसी धर्म से बिलोंग करते हैं तो आप दूसरे धर्म का भी उतना ही आदर करें, या फिर यहां पे क्या किस तरीके से इसे डेवलप किया गया और यहां पे किस तरीके से इसे डेवलप किया गया, कैसे इसे सांप्रदायिकता से। जैसे कि यदि आप अपने धर्म के प्रति बहुत कट्टर हैं, आप अपने धर्म को ही सर्वोच्च मानते हैं, आप अपने धर्म से सर्वोपरि किसी को नहीं मानते, तो कैसे हैं आप? आप एक सांप्रदायिक व्यक्ति हैं, सांप्रदायिक व्यक्ति हैं, समाज के लिए एक आप, आप अराजक तत्व के तौर पर हैं, है ना। आपको लगता है कि आपके धर्म से बड़ा कोई धर्म नहीं है, यह धर्मनिरपेक्षतावाद नहीं है। धर्मनिरपेक्षतावाद क्या है? अपने धर्म, अपने जीवन पद्धति, अपने जीवन जीने के तरीके का जितना आप सम्मान करते हैं वैसा ही सम्मान अपने दूसरे का भी करना। जैसे मैं हिंदू धर्म की बात करता हूं, हिंदू धर्म में ही एक ही परिवार में कई कैटेगरी के लोग मिल जाएंगे, क्योंकि हिंदू धर्म हिंदू धर्म भी बहुत डाइवर्स है, है ना। मैंने हमेशा बोला है कि हिंदू धर्म में जो आपकी हिंदू फिलोसफी है, वैसे हिंदू धर्म अपने आप में कोई पर्टिकुलर धर्म नहीं है, ये कई धर्मों का समुच्चय है, एक संगम है, एक महासागर है, जहां पर कई धर्म आकर के मिलते चले गए और आज एक ऐसा सनातन धर्म बना जिसने सभी को अपने आप में समाहित कर लिया है। इसमें सभी के गुण हैं, सभी का समुच्चय है, एक सामाजिक संस्कृति का द्योतक है। तो हिंदू पर्टिकुलर कोई धर्म नहीं है। कुछ लोग हैं जो आकर के इस कट्टरता में हिंदू धर्म को दूषित करने का प्रयास करते हैं। हिंदू धर्म में कोई धर्म नहीं है, एक सामाजिक संस्कृति का नाम है जो भारतीय भारतीयता में दिखती है। अब इस पर मैं चर्चा करूंगा और आपको बताने का प्रयास करूंगा कि कैसे दोनों एक दूसरे से जुड़ते हैं। कहने की मेरी बात यह है कि आप अपने जीवन पद्धति का जितना सम्मान करते हैं, यदि दूसरे की जीवन पद्धति का सम्मान करते हैं तो आप सेकुलर हैं, अन्यथा नहीं है। जैसे एक परिवार में बहुदेववादी हो सकते हैं, कोई व्यक्ति है जो बहुत सारे देवताओं की पूजा कर रहा है, कोई हो सकता है एक ही परिवार में नास्तिक है, वो ईश्वर को मानता नहीं, वामपंथी है। हिंदू धर्म में खासकर ये आपको मिल जाएगा, एक ही घर के अंदर आपकी माता जी हैं जो बहुदेववादी हैं, वो कई मंदिर जाएंगी तो मंदिर में यदि दस मंदिर होंगे तो सभी को जाकर के पूजा करके आएंगी, है ना।
या फिर कोई नास्तिक भी हो सकता है, घर में वो ईश्वर को मानता ही ना हो, ये भी आपको मिल जाएगा। कोई शैव हो सकता है, कोई वैष्णव हो सकता है, कोई शक्ति की पूजा करता है, कोई सूर्य की उपासना करता है, अलग अलग मत मतांतर, इसी को पंथ कहते हैं। धर्म के अंदर बहुत सारे पंथ हैं, तो आप विभिन्न पंथों को मानने वाले हो सकते हैं। तो ऐसी स्थिति में जितना आप, यदि मान लीजिए आप नास्तिक हैं, एक मिनट मान लेते हैं कि आप ईश्वर के को नहीं मानते या निर्गुण निराकार ईश्वर को मानते हैं, निर्गुण ब्रह्म के उपासक हैं, तो ऐसी स्थिति में आप चाहे द्वैतवादी हो, चाहे अद्वैतवादी हो, चाहे द्वैताद्वैतवादी हो, ऐसी स्थिति में जितना आप चाहते हैं कि कोई आपके धर्म का सम्मान करे, उतना आपको दूसरे का भी करना चाहिए, तभी आप सेकुलर माने जाएंगे, अन्यथा नहीं माने जाएंगे। तो सेकुलर का मतलब है आप अपने विचारों को किसी के ऊपर थोपिए मत, आप अपने विचारों के समान दूसरे के विचारों का, दूसरे के अस्तित्व को भी महत्व दीजिए, उसे भी उतने ही सर्वोच्च मानिए, तभी आप सेकुलर कहलाएंगे, अन्यथा की स्थिति में नहीं। अब आगे बढ़ते हैं, आगे दूसरी बात मैं आप लोगों से करूंगा, उसे समझाने का प्रयास करूंगा। सबसे पहली चीज भारतीय ये क्या है और पश्चिमी संकल्पना क्या है। आप भारत में देखेंगे, सबसे पहली बात आती है भारत में धर्मनिरपेक्षता का जो जन्म हुआ या धर्मों का जो जन्म हुआ। भारत में तो बहुत सारे धर्म थे ना, कई चार धर्मों का तो भारत में उद्गम ही हुआ, चाहे बौद्ध धर्म हो, जैन धर्म हो, हिंदू धर्म हो या सिख धर्म हो, ये चार धर्मों की जननी है भारत। तो यानी कि यहाँ पे धार्मिक विविधता बड़े स्तर पे थी, यहाँ पे धार्मिक विविधता बड़े स्तर पे थी। इस्लाम का आगमन हुआ, पारसी का आगमन हुआ, यहूदी का आगमन हुआ, यहाँ पे कौन सा धर्म है जो नहीं है, सभी धर्म है भारत में। तो चूंकि भारत एक ऐसा देश है जो धार्मिक विविधता वाला देश है, तो यहाँ पे वातावरण कैसा है भारत में, वातावरण भारत में कैसा था, धार्मिक विविधता का वातावरण था। जब यहाँ पे सेकुलरिज्म का जन्म हुआ, धर्मनिरपेक्षता का जन्म हुआ, तो यहाँ पर कैसे हुआ, धार्मिक विविधता के वातावरण में हुआ। और धार्मिक विविधता के वातावरण में भारत का सेकुलरिज्म सभी धर्मों का सम्मान करने को सिखाता है। हमारा देश का जो धर्म है वो धर्म से तटस्थता नहीं है। तटस्थता समझते हैं ना, मतलब कि आपको कोई मतलब ही नहीं किसी दूसरे धर्म से। आप यदि अपने धर्म को माने, बाकी दूसरे, ये पश्चिमी मॉडल पे आपको दिखेगा। कारण क्योंकि पश्चिमी में आप देखेंगे मध्यकाल में यहाँ का जो पूरा इतिहास है वो धर्म और राज्य के बीच की लड़ाई का इतिहास है। धर्म वर्सेस राज्य, ये भारत में कभी नहीं हुआ। भारत में धर्म वर्सेस राज्य कभी नहीं हुआ, ये पश्चिम पश्चिम में देखने को मिलता है। तो वहां पे जो धर्मनिरपेक्षता के जन्म का पूरा का पूरा जो वातावरण है वो धर्म वर्सेस राज्य था। भारत में ऐसा नहीं था कभी भी। तो यहां की धर्मनिरपेक्षता पहले इस मामले में अलग है। क्यों? क्योंकि यहां का धार्मिक वातावरण था, धार्मिक विविधता का वातावरण था। यह वातावरण पश्चिमी में देखने को नहीं मिलता है, चाहे वो यूरोप में चर्च और राज्य के बीच लड़ाई की बात रही हो, चाहे कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट की लड़ाई की बात रही हो, चाहे मुस्तफा कमाल पाशा की तुर्की में लगाई गई नीतियों की बात रही हो, आप कोई भी पॉलिसी उठा के देखेंगे तो धर्म और राज्य आपस में एक दूसरे के प्रतिद्वंदी खड़े पड़े हैं। वहां पे पोप बनाम राज्य, पोप बनाम राज्य, ऐसी पूरी कहानी चली है। तो ये चीज यदि आप देखेंगे तो बहुत आसानी से ठीक है, बहुत इजीली आपको चीजों को बहुत आसानी से समझना है। मैं चाहता हूं कि आपको कोई जोर ना पड़े और चीजें आप समझ जाएं। तो सबसे पहली चीज, धार्मिक विविधता का वातावरण कैसा था भारत में। भारत में जो धर्मनिरपेक्षता का जन्म हुआ है वो किस तरीके से था, एक धार्मिक विविधता के वातावरण में हुआ। पहला पॉइंट तो आपके पास ये होना चाहिए। और धार्मिक वातावरण का मतलब है भारत में धर्म और सत्ता के बीच कभी संघर्ष नहीं हुआ, जबकि यूरोप में क्या हुआ, धर्म और सत्ता के बीच में एक बड़ा संघर्ष देखने को मिला, है ना, बड़ा संघर्ष देखने को मिला। ठीक है, आसानी से आपको इस विषय को समझना चाहिए, समझ रहे हैं ना, कोई दिक्कत नहीं है। आगे समझते हैं। तो यहां पे जो भारत में धर्मनिरपेक्षता का जन्म हुआ, सेकुलरिज्म का धर्म जन्म हुआ, वो किस वातावरण में हुआ? धार्मिक विविधता के वातावरण में हुआ। यहां पे धार्मिक विविधता नहीं थी, यहां पे धर्म विशेष का ही ज्यादा प्रभाव था, जैसे ईसाई धर्म का ही प्रभाव था, भारत में ऐसा नहीं था। और यहां पर सत्ता और धर्म के बीच में एक विवाद था, यहां पर धर्म और सत्ता के बीच में कोई विवाद नहीं था। ठीक, तो वातावरण पहला एक कारण है, वातावरण पहला एक कारण है, इसको दिमाग में बैठाना है। तो धर्मनिरपेक्षतावाद में पहला है वातावरण। पहला हमें अंतर क्या दिखाई देता है? वातावरण। यहां पे वातावरण कैसा था? सकारात्मक था, पॉजिटिव था। भारत में धर्मनिरपेक्षतावाद का जन्म एक कैसे वातावरण में हुआ? सकारात्मक वातावरण में हुआ है, जहां पर विभिन्न धर्मों की उपस्थिति और धर्म और राज्य के बीच में किसी प्रकार की कोई प्रतिद्वंद्विता ना होना। यहां पे कैसा वातावरण था? नकारात्मक, निगेटिव वातावरण था यहाँ पे, नकारात्मक। समझ रहे हैं? पहला पॉइंट क्लियर है, पहला पॉइंट क्लियर है। ठीक है, तो यहां पे धर्म धर्मनिरपेक्षता धर्म तंत्र की प्रतिक्रिया नहीं है। ठीक, अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट अगला जो है, अगला है भारत में जो धर्म का स्वरूप है। भारत में धर्म का स्वरूप सद्गुण और स्वकर्तव्य से जुड़ा हुआ है। भारत में जितने भी धर्म हैं, सभी धर्म यही सिखाते हैं, मानवता की मानवता की बात करते हैं, मानव के जीवन के सद्गुण और उसको उसके कर्तव्यों का बोध कराते हैं। जितने भी धर्म हैं, सभी धर्मों का भारतीय धर्मनिरपेक्षता का जन्म किसे हुआ? यहाँ के सभी धर्मों का सार एक ही है। सभी मानवता की बात करते हैं, सभी सद्गुण की बात करते हैं, सभी सभी कर्तव्य परायण की बात करते हैं और सभी धर्म से पृथक्करण की बात नहीं करते हैं। सभी क्या करते हैं? धर्म को जोड़ने की बात करते हैं। आपको धर्म से जुड़ना चाहिए, आपका कोई ना कोई धर्म होना चाहिए जिससे आपकी एक जीवन पद्धति बने, जिससे आपके जीवन में सद्गुण आए, जिससे आप अपने कर्तव्यों का पालन कर सके। तो हमारे यहाँ पे धर्म क्या है? नैतिकता का बोध कराता है। भारत में धर्म क्या कराता है? नैतिकता का बोध कराता है। जबकि पश्चिमी सभ्यता में धर्म बिल्कुल अलग है। वहां पे क्या है, धर्म का मतलब है कोई पारलौकिक सत्ता, वैसे पारलौकिक सत्ता हमारे यहाँ भी है, हमारे यहाँ भी ईश्वर की संकल्पना है, सारी चीजें हैं, लेकिन वहां पे धर्म का मतलब है ईश्वर का कोई दूत है, जो जैसे ईसा की बात करें तो वहां पर धर्म एक पारलौकिक सत्ता से जुड़ा हुआ है। धर्म में वहां सद्गुण और स्वकर्तव्य की बात नहीं है। यहाँ पे वहां पे भौतिकतावादी समाज है। भारत में धर्म में क्या है? सद्गुण और स्वकर्तव्य। आप अपने व्यक्तित्व का निखार लाएं, यही आपका धर्म आपको सिखाता है। आप एक अच्छे मानव बन जाए, दूसरे के काम आ सके, तो आपके अंदर मोरल वैल्यू विकसित करने का प्रयास भारतीय धर्म करता है। और इस इस पूरे वातावरण में हमारे यहाँ धर्मनिरपेक्षता का जन्म हुआ। लेकिन पश्चिम में ऐसा नहीं हुआ। पश्चिम में वहां का धर्म लौकिक बात करता, वो ईश्वर को इंद्रियों से परे मानता है। ईश्वर को इंद्रियों से परे, यानी ईश्वर का कोई ज्ञान नहीं है, ईश्वर के बारे में जानता ही नहीं है। तो लौकिक परलौकिक है वहां का ईश्वर, अतीन्द्रिय है। दूसरा शब्द यदि यूज करें तो अतीन्द्रिय है, जो इंद्रियों से परे है वहां पे। तो ऐसी स्थिति में वहां पे धर्म से तटस्थता यानी धर्म से अलगाव की बात होती है। हमारे यहाँ पे धर्म से अलगाव की बात नहीं करते। अब भारत में यदि धर्मनिरपेक्षता की बात करें तो क्या है, राज्य का कोई धर्म नहीं है, लेकिन राज्य सभी धर्मों को समान प्रश्रय देगा, सभी को विकसित होने के समान अवसर देगा। ऐसा पश्चिम में नहीं है। पश्चिम में राज्य धर्म से पूरी तरीके से पृथक है, उसे कोई लेना देना नहीं है। लेकिन हमारे यहाँ पे ऐसा नहीं है, राज्य धर्म के कुछ मामलों पर हस्तक्षेप कर सकता है। आपका जो फंडामेंटल राइट है आर्टिकल पच्चीस टू अट्ठाईस, इसमें यदि आप सदाचार, लोक व्यवस्था है ना, सदाचार, लोक व्यवस्था, स्वास्थ्य, इन कारणों से किसी भी तरीके से धर्म नैतिकता के पतन की बात करता है तो धार्मिक स्वतंत्रता आपकी छीन ली जाएगी, यानी राज्य सक्रिय हस्तक्षेप कर सकता है आपके उसमें। तो ऐसी कंडीशन में राज्य किसी को फंडिंग नहीं मुहैया कराए, कुछ नहीं। वहां पे क्या है, धर्म निरपेक्षता का मतलब है धर्म से तटस्थता का भाव। यहां पे क्या है, धर्म निरपेक्ष धर्म से जुड़ाव का भाव, ये एक अंतर है। समझ गए। हमारे यहाँ पे धर्मनिरपेक्षता का मतलब धर्म से अलगाव नहीं, धर्म से जुड़ाव। इस बात को दिमाग में बैठा के चलिएगा। इसके अलावा अगला है, हमारे यहाँ पे धर्मनिरपेक्षता का मतलब धर्म का विरोध नहीं है, धर्म का विरोध नहीं है, धर्म से जुड़ाव है और सभी का समान धर्मों का पालन करना है। तो आप यहाँ पर तीन पॉइंट हैं आपका। पहला पॉइंट आपका क्या है, पहला है हमारे यहाँ पे, अंतिम पॉइंट बता रहा हूं, अंतिम पॉइंट है हमारे यहाँ पे धर्मनिरपेक्षता का मतलब है सांप्रदायिकता का विरोध। हमारे यहाँ पे धर्मनिरपेक्षता का मतलब है सांप्रदायिकता का विरोध, मतलब हमें सांप्रदायिकता का विरोध करना है, हमें कट्टर नहीं बनना, अपने धर्म के प्रति कट्टर नहीं होना। लेकिन पश्चिम में क्या है, पश्चिम में धर्मनिरपेक्षता का मतलब है धर्म की उपेक्षा। समझ रहे हैं, एक ये भी अंतर है, धर्म की उपेक्षा यानी कि आप राज्य के धर्म से पूरी तरीके से उससे कोई लेना देना नहीं है। आप यदि देखें मुस्तफ़ा कमाल पाशा की पूरी नीति या फिर यूरोप में जो हुआ, वहां पे पूरी तरीके से धर्म को खत्म ही कोलैप्स ही कर दिया गया, पोप की सत्ता को दबा दिया गया। पहले पूरा का पूरा यही तो हुआ, राजा से ऊपर भी पोप हुआ करता था। तो पूरा जो पूरा जब पुनर्जागरण काल है, रिनाउंसा काल है, प्रमोदन काल है, जो तर्क का समय है पूरा का पूरा पंद्रहवीं शताब्दी की बात है, तो उस समय पे धर्म का प्रभाव जो शासन प्रशासन में ज्यादा था उस प्रभाव को कम करने का विचार सबसे ज्यादा प्रभावी था। तो ये बिंदु आपको समझना होगा। ये तीन पॉइंटों पे बात करेंगे। पहला पॉइंट था भारत में सकारात्मक विविधता, सकारात्मक धार्मिक विविधता के वातावरण में धर्मनिरपेक्षता का उद्भव हुआ, है ना। हमारे यहाँ पे धर्मनिरपेक्षता का मतलब हमारे यहाँ पे धर्मनिरपेक्षता का मतलब धर्म का विरोध नहीं है। पश्चिम में धर्म की उपेक्षा से है, हमारे यहाँ पे सांप्रदायिकता के विरोध से है। यहाँ पर नकारात्मक वातावरण पर, पश्चिमी में नकारात्मक वातावरण में यानी धर्म और राज्य और चर्च का विरोध जो हुआ उसके परिणाम स्वरूप धार्मिक विविधता का जन्म हुआ। इसके बावजूद भी जो दोनों मॉडल हैं धर्मनिरपेक्षतावाद का, इसका मैं एग्जाम्पल हमेशा आपको देता हूं कि कभी आप हमारी पार्लियामेंट और वहां की पार्लियामेंट को उठा के देखिए। मान लीजिए आपने फ्रांस की पार्लियामेंट को उठाइए और भारत की जो पार्लियामेंट है उसको उठाइए, तो आप देखेंगे यहाँ पर जितने भी धर्म के मानने वाले जो पार्लियामेंट जो संसद हैं, आप देखेंगे यहाँ पे सिख भी बैठा हुआ है, ईसाई भी, कोई भगवा ओढ़ के बैठा हुआ है, कोई टोपी लगा के बैठा हुआ है, क्रिश्चियन है तो सूट बूट में बैठा हुआ है। तो यहाँ पे आपको हर रंग दिख जाएगा पार्लियामेंट के अंदर, लेकिन ये आपको पश्चिम में नहीं दिखेगा। पश्चिम में ऐसा नहीं है। पश्चिम में तो आपको सूटेड बूटेड आप देखेंगे, कभी पार्लियामेंट डालिएगा, दोनों की कंपेयर करिएगा तो वहां पे पूछता है धर्म से उपेक्षा, आप वहां पे फ्रीडम ऑफ आप अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता नहीं है, वहां पर अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर सकते, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन नहीं है वहां पे। आप यदि मैं मैं हिंदू हूं तो मुझे टीका लगाने का अधिकार है, क्या दिक्कत है? यदि आप मुस्लिम है आपको टोपी लगाने का अधिकार है, क्या दिक्कत है? यदि आप उस धर्म को मानते हैं तो आप उसे एक्सप्रेस भी कीजिए। ये भारतीय धर्मनिरपेक्षता में है कि आप अपने धर्म का खूब सम्मान करिए, आप टीका लगाइए, आप भगवा पहनिए, आप जो करना है। यदि आप इस्लाम धर्म को धारण कर रहे हैं तो आप आप कुर्ता पजामा पहनिए, दाढ़ी रखिए, आप टोपी लगाइए, ये भारतीय धर्मनिरपेक्षता है। जबकि पश्चिमी धर्मनिरपेक्षता में आपके मूल, आप घर के अंदर जैसा धर्म मानना हो मानिए, लेकिन बाहर आप एक जैसे दिखेंगे। मुस्तफा कमाल पाशा ने क्या किया? नमाज पढ़ने पे पाबंदी लगा दी, टोपी पहनने में पाबंदी लगा दी, दाढ़ी रखने में पाबंदी लगा दी। है इस्लाम धर्म, लेकिन सब पाबंदियां लगा दिया। जब खिलाफत आंदोलन चालू हुआ था, खलीफा का पद समाप्त कर दिया गया। तो ये धर्मनिरपेक्षता का स्वरूप भारत में नहीं है। समझ रहे हैं मेरी बात को, है ना? तो चलिए, ये रहा आपका जो ये टॉपिक है, पूरा मैंने समझाने का प्रयास किया। मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक पे।